दोस्तों जरा सोचिए, आपके शहर में जमीन के अंदर से लावा निकलने लगे और जो भी उसके रास्ते में आए वो उसे जलाकर राख कर दे। आज की मूवी Volcano में हम कुछ ऐसा ही देखेंगे। मूवी की शुरुआत लॉस एंजलिस शहर से होती है, जहां सभी लोग रोजाना की तरह उनके काम पर जा रहे थे। वही हम इमरजेंसी मैनेजमेंट के नए डायरेक्टर माइक को देखते हैं, जो उसके और उसके बेटी कैली के लिए नाश्ता बना रहा था। अभी हाल ही में माइक और उसकी वाइफ का डिवोर्स हुआ है, जिस वजह से कैली का मूड थोड़ा खराब है। और तब हमें पता चलता है कि माइक और कैली आज वेकेशन पर जा रहे हैं। लेकिन तभी अचानक पूरे शहर में भूकंप आ जाता है। वो भूकंप काफी छोटा था लेकिन बहुत ताकतवर था। माइक अपनी बेटी से कहता है कि ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है, इसलिए उन्हें वेकेशन का प्लान कैंसिल करना पड़ेगा। जब माइक अपने ऑफिस पहुंचता है तो उसका को वर्कर एमिट उसे बताता है कि उस भूकंप की वजह से कुछ ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है, इसलिए माइक अभी भी उसके वेकेशन पर जा सकता है। हालांकि माइक खुद उसके शहर की स्थिति को देखना चाहता है। माइक को पता चलता है कि पानी का मुख्य भाग फट चुका है और गैस भी लीक कर रही है। वहीं इस तरफ पार्क में कुछ वर्कर्स अंडरग्राउंड ट्रेन की टनल बनाने का काम कर रहे थे। तभी अचानक उन्होंने लोगों के चिल्लाने की आवाज सुनी, जिसके बाद सभी दौड़कर वहां पहुंचे और ये देखकर हैरान रह गए कि वहां के टनल से कुछ अजीब तरह की पीली गैस निकल रही थी। वो उन वर्कर्स को तुरंत ही टनल से बाहर निकालते हैं और बाहर निकलने के बाद उन्होंने देखा कि उन वर्कर्स का आधा शरीर पूरी तरह से जल चुका है। जैसे ही माइक को यह खबर मिली, वो जल्दी से उस घटनास्थल पर पहुंच जाता है और उसने वहां पर कई सारे जले हुए बॉडी देखी। सभी का यही कहना था कि ये सब टनल में मौजूद भाप की वजह से हुआ है, लेकिन माइक इस बात से इनकार कर रहा था। माइक ने उस जगह पर चलने वाली अंडरग्राउंड ट्रेन्स को बंद करने का आदेश दिया जिस जगह पर वो हादसा हुआ, लेकिन एमटी चेयरमैन ऑल्बर ने माइक की इस बात को मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि उसे नहीं लगता कि उसके ट्रेन्स किसी मुसीबत में है। दूसरी तरफ उन बॉडीज को फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में चेक करने के लिए भेजा गया, जहां डॉक्टर कैल्डर ने उन जली हुई बॉडीज की जांच की, जिसके बाद वो काफी हैरान रह गई क्योंकि उन बॉडीज पर जलने के जो निशान थे वो किसी भाप या गैस के तो नहीं लग रहे थे। जिसके बाद माइक अपने एक साथी गेटोर के साथ टनल के अंदर जाता है। थोड़ी देर टनल में घूमने के बाद उन्होंने देखा कि टनल के अंदर की हवा काफी गर्म होती जा रही है, जिस वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है। तभी गेटर को वहां पर कुछ जले हुए चूहे दिखाई देते हैं और तभी उन्होंने नोटिस किया कि उनके रबर ग्लोव्स भी पिघल रहे हैं। तभी वहां पर एक और भूकंप आता है, जिससे उस टनल में जमीन पर दरार आता है और उसमें से बहुत गर्म भाप निकलने लगती है, जिसे देखकर वो दोनों वहां से बाहर निकलते हैं। ये सब देखकर माइक उस जगह की जांच करने के लिए एक जियोलॉजिस्ट को बुलाता है। थोड़ी ही देर बाद एमी नाम की जियोलॉजिस्ट वहां आती है। वो कुछ मशीन्स की मदद से उस जगह की टेस्टिंग करती है और जैसे ही वो रिजल्ट देखती है वो पूरी तरह से शॉक हो जाती है। वो माइक को बताती है कि उनके शहर के नीचे टनल्स नहीं खोदनी चाहिए। वो कहती है कि उनके शहर के नीचे ज्वालामुखी तेजी से बढ़ रहा है और शहर के नीचे की तरफ लावा बह रहा है। इन भूकंपों के वजह से पृथ्वी की सतह में दरार आ गई है, जिससे वो लावा अब ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। ये सिर्फ एमी की थियरी है और इसके पास इस बात का कोई सबूत नहीं है और माइक को भी एमी के इस थियरी पर बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ।
फिर शाम को एमी अपने असिस्टेंट रेचल के साथ उस टनल के अंदर जाती है। वो दोनों टनल के अंदर सैंपल इकट्ठा करने के लिए घूम रहे थे कि तभी अचानक उस जगह पर एक और भूकंप आ जाता है। ये वाला भूकंप काफी खतरनाक और बड़ा था, जिस वजह से पूरे शहर की बिजली चली जाती है। वहीं इस तरफ अंडरग्राउंड मेट्रो में ट्रेन के ड्राइवर ने ट्रेन को रोकने की कोशिश तो की, लेकिन वो नाकाम रहा, जिसके बाद उसके ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया। उस भूकंप की वजह से इस टनल के अंदर का फर्श टूट कर गिर गया, जिसके अंदर एमी और रेचल थे। रेचल उस गड्ढे के अंदर गिर गई और उसके किनारे से लटक गई। एमी ने उसे बचाने की कोशिश की, लेकिन उस जगह से काफी धुआं निकलने लग गया और कुछ ही सेकंड्स में वो टनल बहुत ज्यादा गर्म हो गया। तभी वहां पर काफी तेज गर्म भाप का विस्फोट हुआ, जिससे रेचल जलकर राख हो गई। वही एमी काफी ज्यादा डर गई और वो ये सब देखती रह गई। फिर जब एमी उस टनल से बाहर निकली तो उसने देखा कि फाउंटेन का पानी तो उबल रहा है। फिर एक एक करके शहर के कुछ इलाके में जनरेटर्स की मदद से बिजली आ गई। माइक अपनी बेटी केली के साथ अपने घर से निकलकर ऑफिस जाने के लिए रवाना हो गया। तभी अचानक सड़कों पर लगे गटर के अंदर से तेज भाप निकलने लगी, जिस वजह से सारी कार्स रुक गई। लेकिन इसके बाद हालात और भी बिगड़ने लगे और उनके आंखों के सामने और भी धुआं हो गया और सभी तरफ पत्थर गिरने लग गए। तभी माइक ने देखा कि वो छोटे छोटे पत्थर आग के गोले बनकर पूरे शहर में गिर रहे हैं और वो जहां भी गिरे वहां काफी तेज धमाके होने लग गए। इसकी वजह से कई सारे घर तबाह हो गए, बिल्डिंग्स और सड़कें पूरी तरह से बर्बाद हो गए, जिस वजह से लोगों का एक्सीडेंट होने लग गया जो कि अपनी जान बचाकर भाग रहे थे। इधर एमटी ऑफिस में ऑल्बर ने सुना कि टनल के अंदर एक ट्रेन फंस चुकी है और उसने लोगों को बचाने के लिए एक रेस्क्यू टीम वहां पर भेज दी है। वही ट्रेन के अंदर ट्रेन का ड्राइवर डरे हुए पैसेंजर्स को शांत करने की कोशिश कर रहा था। वो वहां से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ट्रेन के दरवाजे पूरी तरह से जाम हो गए थे। इधर बाहर की तरफ कैल्डर भी ट्रैफिक में फंसी हुई थी। तभी उसने देखा कि वहां से गुजर रहे फायर ट्रक में भी आग के गोले गिर रहे हैं। इधर माइक अपनी कार रोक कर लोगों की मदद करने लग गया, लेकिन वही कुछ लोग इस मौके का फायदा उठाते हुए दुकानें लूटने लग गए। तभी एक आदमी एमी का इक्विपमेंट भी चुरा ले गया और एमी ने देखा कि चारों तरफ राख गिर रहे हैं। वही फायर ब्रिगेड के लोग इस मुसीबत से लड़ने की पूरी कोशिश कर रहे थे। वही सबके बीच में से माइक अपनी बेटी को लेकर ऑफिस जा रहा था, लेकिन तभी उसने देखा कि कैल्डर रास्ते में घायल लोगों की मदद कर रही थी। उसने माइक को उस फायर ट्रक के बारे में बताया जिसका एक्सीडेंट हुआ था। माइक जल्दी से उस ट्रक में फंसे हुए लोगों की मदद करने के लिए भागा, लेकिन तभी पूरे शहर में गड़गड़ाहट की आवाज सुनकर सभी डर गए। तभी अचानक उस जगह पर बहुत ही खतरनाक और तेज भूकंप आया, जिस वजह से बिल्डिंग की ग्लास टूट गई और उन सभी के ऊपर गिर गई। तभी माइक ने एमी की थियरी को सच होते हुए देखा, जब जमीन के अंदर से ज्वालामुखी का लावा बाहर निकलकर उसके शहर के सड़कों पर बहने लग गया और अपने रास्ते पर आने वाले हर एक चीज को पिघलाते हुए आगे बढ़ने लग गया। वही डरी हुई केली जल्दी से कार से बाहर निकली और अपने पिता को आवाज लगाने लगी। तभी एक लावा बॉम्ब उसके पास आकर गिर गया, जिस वजह से उसका शरीर में आग लग गई, जिसके देखने के बाद माइक जल्दी से उसकी बेटी के पास भागा और उस आग को बुझाने लग गया। माइक ने तुरंत ही आग को बुझा लिया और केली को वहां से ले जाने की कोशिश करता है। जब उसने देखा कि वो लावा से चारों तरफ से गिर चुका है तो माइक उसकी कार के ऊपर से छलांग लगाकर सुरक्षित जगह पर पहुंच गया।
जिसके बाद उसी समय लावा ने कार को भी निगल लिया। इसके बाद वो गिरे हुए फायर ट्रक की तरफ बढ़ने लग गया। उस ट्रक के ड्राइवर ने उसमें फंसे हुए उसके साथी को वहां से निकालने की कोशिश की, लेकिन सही समय पर वो उसे बचाकर बाहर नहीं ला पाया और लावा की वजह से वो दोनों जलकर मारे गए। तभी एक और बड़ा धमाका हुआ, जिसके बाद और भी ज्यादा लावा बाहर निकलने लग गया। तभी माइक ने कैली से कैल्डर के साथ हॉस्पिटल जाने के लिए कहा। कैली ने अपने पिता से भी चलने को कहा, लेकिन माइक ने कैली को इनकार करते हुए हमेशा की तरह अपने काम को ही अहम समझा। तुरंत ही उस जगह पर रिपोर्टर्स हेलीकॉप्टर में वहां पहुंच गए और वो ये दिखाने लग गए कि वो लावा तेजी से बहता हुआ शहर के मुख्य हिस्से की तरफ बढ़ रहा है। ये पता लगते ही लोगों के बीच हड़कंप मच गई और लोग अपनी जान बचाने के लिए अपने घर से भागने लग गए। थोड़ी देर बाद एमी, माइक और बाकी पुलिस ऑफिसर्स की मदद करने के लिए वहां आए और वो सभी लोगों को सुरक्षित जगह पर ले जाने और उस लावा को कंट्रोल करने के बारे में बताने लगी। माइक ने भी कहा कि उन्हें लावा को किसी तरह रोकना होगा ताकि लावा बचे हुए शहरों तक ना पहुंचे। इसलिए सभी ने एक बस को लावा के रास्ते में ढकलकर उसके टायर को पंक्चर कर दिए ताकि लावा कुछ समय के लिए वहीं पर रुक गए। इसके बाद माइक और एमी एक बेहोश पड़े इंसान को बचाने के लिए गए, लेकिन ठीक उसी समय एक जलता हुआ पेड़ उनके पास गिर गया, जिसके बाद उनका रास्ता ब्लॉक हो गया। तब फायर फाइटर्स ने उनके ट्रक के सीढ़ी को नीचे किया, जिसके बाद माइक ने उस बेहोश हुए इंसान को सीढ़ी पर रख दिया और उन दोनों भी उस सीढ़ी पर लटक गए। जैसे ही वो सीढ़ी उस लावा के ऊपर से गुजरी कि तभी उस बेहोश आदमी के पैरों पर आग लग गई और ये देखने के बाद सभी लोग काफी घबरा गए। उनके घबराते ही वो सीधे हिलना शुरू हो गई और टूट गई, लेकिन किस्मत से वो तीनों लावा से दूर गिरे। एमी ने कहा कि उनके शहर को बचाने की बात भूलकर सबसे पहले शहर को खाली करने के बारे में सोचना चाहिए, लेकिन माइक कुछ अलग ही प्लानिंग किए जा रहा था। जल्दी पुलिस, सिटी वर्कर्स और फायर फाइटर्स ने ड्रिल मशीन्स की मदद से रास्ते में बड़े बड़े खड्डे बनाकर लावा का रास्ता उनके शहर के मुख्य जगहों से दूसरी तरफ करने लग गए। वही इस तरफ लावा सुरंग के अंदर भी गिरने लग गया। वही ओलिवर अपने टीम के साथ ट्रेन में फंसे लोगों को बचाने के लिए पहुंच गया। ट्रेन में फंसे सभी लोग बेहोश थे, जिस वजह से उन्हें घसीट कर बाहर निकालना पड़ा, लेकिन कम से कम सभी लोग सुरक्षित थे। जैसे लावा उनके पास आने लगा कि तभी ओलिवर ने नोटिस किया कि ट्रेन का ड्राइवर गायब है और वो उसे ढूंढने के लिए दोबारा अंदर चला गया। ओलिवर को वो ड्राइवर मिल गया, लेकिन वो बेहोश के हालत में था, इसलिए ओलिवर ने उसे उठाया और आगे बढ़ने लग गया। लेकिन लावा की वजह से ट्रेन इतनी गर्म हो गई थी कि उसके जूते पिघलने लग गए। तब ओलिवर ने उस ड्राइवर को अपने लोगों की तरफ फेंकते हुए खुद इस लावा में छलांग लगा दी, जिसके साथ ही वो मर गया। इस तरफ एमी ने बास्केटबॉल उठाई और सड़क के बीच में छोड़ दी। तब वो बॉल लुढ़कने लग गई और इसे उन्हें पता चलता है कि वो लावा बहता हुआ गैस स्टेशन की तरफ जाने वाला है। लोग लावा को रोकने के लिए उसके सामने कार्स और बाकी गाड़ियां रख रहे थे, लेकिन उसका कोई खास फायदा नहीं हुआ। तभी वहां पर इमरजेंसी ट्रक्स आ गए। तब माइक और एमी ने उस बहते हुए लावा के रास्ते में बैरिकेड्स लगाकर उस लावा का रास्ता ब्लॉक करने का प्लान बनाया। वो लोग लावा को एक जगह रोकने की कोशिश करेंगे, जिसके बाद हेलीकॉप्टर की मदद से उस लावा पर पानी फेंका जाएगा ताकि वो उसे कंट्रोल कर सके। ये सुनते ही सभी लोग वहां रास्ते में उन्हें जो कुछ मिला उनकी मदद से लावा को रोकने के लिए बैरिकेड्स बनाने लगे। वे लोग बैरिकेड्स बनाने में कामयाब हो गए और लावा को एक जगह पर रोकने के बाद उन्होंने उस पर पानी फेंकना शुरू कर दिया। जल्दी हेलीकॉप्टर्स वहां पहुंच गए और सबने मिलकर उस लावा पर पानी फेंकना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद सभी ये देखकर काफी खुश हुए कि लावा ने आगे बढ़ना बंद कर दिया है, लेकिन एमी को अभी भी शक है, इसलिए वो इस बात की पुष्टि करने के लिए टनल में गई। एक गैजेट से एमी को पता चला कि लावा अभी रुका नहीं है और वो टनल के अंदर से बह रहा है। उसने माइक को जल्दी से बताया कि वो लावा को रोक नहीं पाए हैं और वो लावा यही नहीं तो शहर के किसी दूसरे हिस्से से बाहर निकलकर जरूर आएगा। एमी ने बताया कि लावा अंडरग्राउंड टनल के अंदर बह रहा है और उसके अनुमान से वो लावा सीधे बेवर्ली सेंटर से निकलेगा, जहां पर मेडिकल टेंट्स लगे हुए। ये सुनते ही माइक जल्दी से एमी के साथ उस जगह पर पहुंचा और उन्होंने लावा के सिचुएशन देखने के लिए एक वीडियो कैमरा को गटर के रास्ते में टनल के अंदर भेज दिया। हालांकि उसी समय वो लावा बहता हुआ उनकी तरफ बढ़ा, जिससे वो कैमरा पूरी तरह से तबाह हो गया। माइक ने जैसे ये देखा, उसने जल्दी से एमी को उस गटर के ढक्कन से दूर कर दिया। तभी उसमें से आग के लपटे बाहर निकलने लगे। उन्होंने उस बहते हुए लावा की स्पीड चेक की और उन्हें पता चला कि वो लावा अगले आधे घंटे के अंदर मेडिकल टेंट्स की तरफ पहुंच जाएगा। माइक ने जल्दी से एमिट को कॉल करके मेडिकल टेंट्स को खाली करने का आदेश दिया। इसके बाद माइक और एमी इसके आगे का प्लान के बारे में सोचने लग गए। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें क्या करना चाहिए कि तभी माइक ने एक बड़ी बिल्डिंग देखी और उसे एक आइडिया आया। वो शहर के मैप्स चेक करता है और देखता है कि जिस टनल से लावा बह रहा है उनसे थोड़ी दूर ही पैसिफिक ओशन है। माइक कहता है कि अगर हम इस बिल्डिंग को गिरा दे तो उसके मलबे की मदद से वो लावा को मेन सिटी जाने से रोक सकते हैं और उसके दिशा को बदलकर उसे पैसिफिक ओशन के पास भेज सकते हैं। माइक ने एमी को अपनी बेटी कैली को ढूंढने के लिए भेज दिया। वही बाकी सभी लोग बिल्डिंग में बॉम्ब फिट्स करने लग गए। इधर जब एमी मेडिकल टेंट पर पहुंची तो उसे पता चला कि वहां पर कैली तो मौजूद नहीं है। कैली एक बच्चे को ढूंढते हुए वहां से कहीं चली गई थी। वही इस तरफ सभी लोग जल्दी से बॉम्ब फिट्स कर रहे थे क्योंकि अब उनके पास सिर्फ 20 मिनट ही बचे हुए थे। गेटर और उसके आदमी बिल्डिंग के अंदर बॉम्ब फिट ही कर रहे थे कि ठीक उसी समय वहां पर भूकंप आया, जिस वजह से उम्मीद से पहले ही वहां पर ज्वालामुखी विस्फोट हो गया। ये देखकर सभी लोग डरते हुए इधर उधर भागने लगे। वही कुछ लोगों को आग भी लग गई। वही बिल्डिंग के अंदर भूकंप की वजह से एक आदमी बिल्डिंग के कोलाम के नीचे फंस गया और गेटर अकेला उसे बाहर नहीं निकाल पा रहा था। लावा उनके करीब आ रहा था, लेकिन गेटर ने हार मानने से इनकार कर दिया और वहां फिट किए हुए सारे बॉम्ब्स एक्टिवेट कर दिए। इसके बाद एक के एक बाद एक बॉम्ब ब्लास्ट होने लग गए। लेकिन तभी माइक ने देखा कि कैली एक छोटे बच्चे के साथ उस बिल्डिंग के पास खड़ी है। वो जल्दी से भागकर कैली के पास आ गया और उन पर बिल्डिंग गिरने से पहले उन्हें बचा लिया। किस्मत से माइक का यह प्लान काम कर गया। बिल्डिंग के मलबे की वजह से लावा अपने दिशा बदल देता है और पैसिफिक ओशन की ओर जाने लगता है। सभी लोग उनकी जीत की खुशी मना रहे थे। वही एमी माइक को ढूंढ रही थी। तभी अचानक बिल्डिंग के मलबे से माइक ने अपने हाथों को बाहर निकाला। इसके बाद माइक, कैली और वो छोटा बच्चा तीनों मलबे से बाहर निकले। उस बच्चे ने देखा कि सभी के चेहरों पर मिट्टी लगी हुई है और सब एक जैसे दिख रहे थे। तभी वहां पर बारिश हुई और ये देखने के बाद सभी काफी खुश थे और वो लावा भी समंदर में जाकर ठंडा हो जाता है। इसी के साथ ये मूवी खत्म होती है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें और इसी तरह से एक्सप्लेनेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.